नमस्कार, NewsClick पे आपका स्वागत है। आज हम फिर चर्चा करने जा रहे हैं कोविड 19 की परिप्रेक्ष्य में और भी जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं दुनिया में, खास तौर से वैक्सीन और दवाइयों के बारे में इस पे चर्चा करेंगे। सत्यजीत, कुछ अच्छे खबर हमें पहली बार मिली थी कि कोविड 19 के खिलाफ एक दवाई निकली है जिससे कोविड 19 पहला पाँच दिन सिम्टम के वक्त अगर लिया जा सकता है, एंटीवायरल के रूप में काम करता है और जो सख्त बीमारी से बचा सकता है। तो उसके बारे में जरा बताएँगे कि क्या, क्यों ये दवाई लगता है कि कारगर हो सकती है। लगता है कि पहले जो दवाइयों की बातें चल रही थी उससे ज्यादा कारगर हो सकती है और क्यों ये सस्ता भी हो सकती है, इसको बनाना भी आसान हो सकता है। थोड़ा इसके बारे में हमें बताएँगे।
जी, तो जिस दवा का प्रबीर भैया जिक्र कर रहे हैं उसका नाम है Molnupiravir. अब ये तो उसका एक तरीके से वैज्ञानिक नाम है, बाजार में किस नाम से आएगा कौन जाने, देखा जाएगा। लेकिन इसमें दो तीन नई बातें हैं। पहली बात समझने के लिए अपन ने थोड़ी वैज्ञानिक समझ जो पिछले साल से अपन चर्चे में ला रहे हैं उसको याद करना चाहिए। वो ये है कि विषाणु से होने वाली बीमारियाँ जैसे कि कोविड की बीमारी, उनमें विषाणु की बढ़ंत रोकने वाली दवा पहले पहले चंद दिनों में ही काम आती है, बाद में बहुत ज्यादा काम नहीं आती। एंटीबायोटिक्स को लेकर ऐसा नहीं होता बैक्टीरियाई बीमारियों के खिलाफ, लेकिन
वायरस पे ये प्रॉब्लम है, वायरस से जो होता
विषाणु वायरस की बीमारी को लेकर यह आमतौर से देखा गया है। अब कोविड की सोचिएगा कि पहले दो चार दिनों में जब संक्रमण हो जाए तो आसार बिल्कुल सौम्य तरीके के होते हैं, थोड़ी खांसी होती है, बुखार सा होता है, बदन दर्द होता है, इस तरीके के होते हैं। उसी वक्त अगर दवा शुरू करनी है, क्योंकि उसी वक्त अगर वायरस की बढ़ंत को रोकने वाली दवा शुरू करें तो असर अच्छा दिखेगा। तो जाहिर है कि जिस जिसको संक्रमण हो जाए उस हरेक व्यक्ति को दवा मिलनी चाहिए, यानी कि बड़े पैमाने पर दवा का निर्माण होना चाहिए और दवा का फैलाव प्रसार होना चाहिए। इससे भी ज्यादा और एक बात है, वो ये है कि ये जब लक्षण होते हैं तब अपन घर में रहते हैं भैया, तो अस्पताल में जाके हर रोज सुई लगाओ, इंजेक्शन लगाओ, ये तो बात नहीं चलेगी उसमें। तो जो दवा इंजेक्शन से, सुई से लगाई जाएगी वो किस काम की इस वक्त? तो इस वक्त लेने वाली दवा दवा मुंह से लेने वाली दवा होनी चाहिए।
मतलब रेमडेसिविर जैसे दवाई इसमें काम इतना नहीं आएगा क्योंकि वो इंजेक्टेबल फॉर्म में है,
इस इसलिए रेमडेसिविर की दवा जो असरदार थी लेकिन फिर भी बहुत काम नहीं आई, इसलिए कि जाएगा कौन इंजेक्शन लेने। तो पहली बार Molnupiravir की जो दवा है वो वायरस की बढ़ंत रोकने में कारगर मुंह से लेने वाली दवा है, और इसलिए ये बड़ी नई बात निकली है और आशा की किरण निकली है कि जहां तक संक्रमण से बचाव हो सके, लोगों तक, लोगों को लेने को आसान हो, ऐसे फार्म में अगर दवा पहुंचनी है तो ये उसका एक पहला उदाहरण है। इसलिए Molnupiravir के जो नए नतीजे हैं वो बहुत मायने रखते हैं।
आपको देखनी पड़ेगी इस।
दूसरा सवाल जो आपने पूछा वो है कि क्या ये बहुत नई नई दवा है? ना, जैसे कि रेमडेसिविर थी, जैसे कि और कई दवाएं थी, आरएनए विषाणुओं के खिलाफ जो पिछले 10-15 सालों से दवाइयां बनाते जा रहे हैं लोग, उन्हीं में से ये एक दवा है। तो जाहिर है कि जांच होनी चाहिए, परख होनी चाहिए। तो जांच परख इन सब को लेकर चल रही है। पूछने वाला सवाल ये है कि भैया ये सब हो सकने वाली दवाइयां अगर पहले से जानी थी तो इसकी जांचें बड़े जोर शोर से और रफ्तार से क्यों नहीं हुई? रेमडेसिविर की जांच पहले क्यों हुई? मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज जो भी एक और किस्म की वायरस की बढ़ंत रोकने वाली दवा है, उसकी जांच इतनी जल्दी से क्यों हुई और Molnupiravir की जांच को इतने दिन क्यों लगे? तो जाहिर है कि अगर आप ऐसी दवा ईजाद करो कि अस्पताल में जाकर इंश्योरेंस के पैसे जुटाकर बड़ी कीमतें देकर लेने वाली दवा हो, तो मुनाफा ज्यादा होना है। ये भी अपन ने सोचने वाली बात।
तो मुनाफे की खेल भी हम इस बात पे आती है। और ये भी सही है कि इस दवाइयों, इस दवाई की कीमत क्या होगी मार्केट पे अभी तक मालूम नहीं है हमें। मुनासिब हो सकता है, हो सकता है कि हिंदुस्तान जैसे मुल्कों में, इंडिया जैसे मुल्कों में कम दाम पे ये बिकी, बेकी, बिकी जाएगी, क्योंकि इसके लिए बहुत सारे कंपनियों को लाइन लामबंद किया जा रहा है इसकी मैन्युफैक्चर के लिए। फिर भी किस दाम से आएगी मार्केट पे उसके कोई इस वक्त भरोसा नहीं है। पर
जी बिल्कुल।
पर जो सवाल मेरा आपसे है कि संभावना ये है कि ये सस्ते हो मैन्युफैक्चर करने के लिए, क्योंकि स्मॉल मॉलिक्यूल है, छोटा मॉलिक्यूल है और उसको बड़े पैमाने पे बनाने में कोई बंदिश जैसे बायोलॉजिक्स की है, जैसे आप कह रहे थे मैब्स की, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज की है, उस तरह का कोई प्रॉब्लम यहाँ नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल सही कह रहे हैं प्रबीर, बिल्कुल लाजमी बात है, लेकिन मैं उसमें और एक पेंच डालना चाहता हूं, और वो ये है कि रेमडेसिविर की सोचिएगा, बिल्कुल छोटा रसायन था, स्मॉल मॉलिक्यूल था, है, असरदार है, जहां तक Molnupiravir असरदार है उसी तरीके से रेमडेसिविर असरदार है। हालांकि इंजेक्शन से देना जरूरी है, Molnupiravir मुंह से ले सकते हैं, लेकिन निर्माण में, रेमडेसिविर के निर्माण में उतनी ही आसानी है जितनी Molnupiravir के निर्माण में। फिर भी रेमडेसिविर को लेकर इतनी इजाजतें नहीं दी गई, इतने बड़े पैमाने पर नहीं दी गई छोटे देशों में, खास करके गरीब देशों में निर्माण के लिए, जितनी Molnupiravir को देने की बात हो रही है। तो पूछें क्यों? एक के सबको पता था, कोई कह नहीं रहे, लेकिन सबको पता था कि चूंकि इंजेक्शन से देने वाली दवा है रेमडेसिविर, तो बड़े पैमाने पर गरीब देशों में बिकेगी नहीं, तो बड़े पैमाने पर निर्माण का कोई फायदा नहीं है। Molnupiravir की बात कुछ अलग है, Molnupiravir मुंह से देने वाली है एक। दूसरा, Molnupiravir का निर्माण, Molnupiravir की जो अभी इजाद के कदम उठाए जा रहे हैं वो ऐसे वक्त पे आ रहे हैं जब महामारी की तीव्रता कम होते जा रही है, रुकी नहीं है लेकिन तीव्रता कम होते जा रही है। तो इसका मतलब ये है कि अगर Molnupiravir से निचोड़ के नफा निकाल, मुनाफा निकालना है तो अलग तरीकों से सोचना होगा, यानी कि हाई वॉल्यूम लो मार्जिन तरीके से सोचना होगा। बड़े पैमाने पर बेचा जाए, हो सकता है छोटा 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 मार्जिन, छोटी छोटी फीसदी मुनाफे की बात रख के बड़े पैमाने पर भी बेचा जाए। इसलिए बहुत बड़े पैमाने पर छोटे छोटे निर्माणकारों को इजाजतें दी जा रही हैं कि उसका निर्माण करें, और यूं भी सोचा जा रहा है कि गरीब देशों में देश ही देश में निर्माण हो और बिक्री हो, और वो कम कीमत में हो। तो ये सब एक ओर से अपन ने सोचना चाहिए कि अच्छी बात है, क्योंकि भारत में अगर लोगों तक दवा पहुंचे तो कैसे भी पहुंचे भैया, अच्छी बात है। लेकिन इसका स्वागत करते करते अपन ने ये नहीं भूलना चाहिए कि ये सब एक वैश्विक पूंजीवाद के अलग अलग मुनाफेखोरी के तरीके हैं।
पहलू है, अलग अलग पहलू है।
जी।
मैं इसमें सत्यजीत के साथ ये बात भी जोड़ना चाहूंगा कि इस वक्त वैक्सीन लेकर मुख्य बात जो उन्नत डेवलप्ड कंट्रीज जिसे कहते हैं वो रख रहे हैं कि इनका टेक्नोलॉजी ट्रांसफर बड़ी दिक्कत की बात है, इसीलिए हम इसको नहीं कर पा रहे हैं गरीब देशों के लिए। ये छोटा मॉलिक्यूल है, ये इस पे ला, इस पे लाग लग, इस पे वो आर्गुमेंट लगाना संभव नहीं है। ये अगर कहे कि स्मॉल मॉलिक्यूल भी हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं कर सकते, ये गलत सभी जानते हैं है। और ये एड्स की जो पूरी कंट्रोवर्सी चली थी जिसमें उन्नत देश जैसे डेवलप्ड कंट्रीज देश है, उनकी कंपनियां, उनको काफी छींचा लेदर हुआ था और अल्टीमेटली WHO में पारित हुआ था कि अगर एपिडेमिक है और सभी मानते हैं इस वक्त पेंडेमिक है, तो ये हक है किसी भी देश को पेटेंट तोड़ना। और यह चीज इसीलिए मेरे ख्याल से ये और एक कारण है कि ये अभी इन देश चाहते हैं कि वैक्सीन में मुनाफा कमाएं, खास तौर से एमआरएनए वगैरह जैसे वैक्सीन से उससे मुनाफा कमाएं जो अमीर लोगों को दुनिया में पहुंचेगा, गरीब लोगों तक पहुंचे ना पहुंचे अलग बात है। और इसीलिए इस दवाइयों पे इतना अभी इस वक्त जोर ना दे ताकि धागा ही ना टूट जाए और जो जिस जिस तरह से दूसरे देश है वो ये बात करना शुरू करे कि ये ट्रिप्स वगैरह चीज़ों को बहिष्कार करना चाहिए, पेटेंट रिजीम को दुनिया में फिर बदलना चाहिए। सत्यजीत, आज के लिए आपके साथ इतना ही। अगले बार आपके साथ बात करेंगे जो यह अभी नए नए कुछ वैक्सीन्स की बात चल रही है मलेरिया लेके, कि 50 साल के बाद मलेरिया में एक वैक्सीन लगता है निकला है, जबकि ए, इस वक्त कोविड 19 पैंडेमिक के तहत हमें बहुत सारे वैक्सीन्स देखने को मिले। इस पे कितना विज्ञान की भूमिका रही, कितना मार्केट की भूमिका रही, इस बात अगले बार आपके साथ करेंगे। आज के लिए न्यूज़ क्लिक में इतना ही। देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक और हमारे सत्यजीत के साथ जो कोविड 19 की चर्चा, इसमें जरूर आइएगा।